तो इस पार्ट में हम पिछले पार्ट के आगे से शुरू करेंगे, इसलिए अगर आपने पिछला पार्ट नहीं देखा है तो पहले उसे देख लेना। तो अब हम देखते हैं कि साखको का घर लकड़ी से बना हुआ था, साथ ही Yuuji के कई दिन वहां बहुत ही बेरंग से बीत जाते हैं। अब कुछ दिन बाद वहां जेबी आती है, जो कि साखू की दोस्त, साथ ही वो वहां की कोई वर्कर भी थी। अब साखो और जेबी Yuuji को नहलाने का फैसला करते हैं, पर वो देखते हैं कि उसकी बॉडी पर कई चोट और घाव के निशान हैं। ये देखकर साको उसे खाने के लिए खाना दे देती है, पर वो देखती है कि Yuuji को सिर्फ एक मक्खी की वजह से बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया था। दरअसल ये सब उसके पास्ट की वजह से था। तब धीरे धीरे साको और Yuuji आपस में घुलने मिलने लगे थे। साथ ही एक दिन साको Yuuji को एक डॉग गिफ्ट करती है, जिसका नाम वो लोग जॉन रखते हैं। अब जॉन के साथ खेल खेल कर Yuuji बहुत खुश था, साथ ही वो अपने पास्ट को भी भूलने लगा था। तो अब साको उसकी ट्रेनिंग स्टार्ट करती है। वो Yuuji को कई बुक्स पढ़ने देती है, जिससे कि Yuuji ज्ञान मिले और वो फैसले लेने में माहिर हो सके। अब इस दौरान Yuuji को पता चलता है कि साको सीआरएस के लिए काम करती है। दरअसल ये एक Japanese American anti terrorism organisation है। अब अगले दिन साको Yuuji को शूट करने की प्रैक्टिस कराती है, साथ ही वो उसे प्रॉमिस करती है कि अगर वो सही निशाना लगाएगा तो उसे इसके बाद गिफ्ट भी मिलेगा। अब किस्मत से सही निशाना लग भी जाता है। तो अब जब Yuuji वापस जंगल से घर आता है तो वो देखता है कि टेबल पर उसके गिफ्ट के तौर पर एक बॉक्स रखा है, जिसके अंदर एक गन थी। अब इसे वो बहुत ज़्यादा ही एक्साइटेड हो जाता है और जब वो उससे एक हिरन को मारने वाला था तब उसे अपना पास्ट याद आने लगता है, जिस वजह से वो उसे नहीं मार पाता। साथ ही साथ साको भी मान लेती है कि अभी ये छोटा बच्चा ही है। पर अगले दिन जब Yuuji उठता है तो उसे जॉन के भौंकने की आवाज़ सुनाई देती है। अब पहले तो उसे लगता है कि शायद साको जॉन के साथ खेल रही होगी, पर ऐसा नहीं था। जब वो वहां जाता है तो देखता है कि वहां एक बहुत ही बड़ा भालू था, जिसने सामने की दीवार तोड़ दी थी। अब Yuuji अपनी नई गन उठाता है और सीधे उस भालू की तरफ तान देता है, पर अब उसके मुंह में जॉन दिखता है, जो कि मर चुका था। ये देख Yuuji घुटने के बल गिर जाता है, साथ ही वो भालू भी वहां से जाने लगता है। पर अभी Yuuji खड़ा होता है और इस भालू का पीछा करता है। वो जॉन को वापस लाना चाहता था, क्योंकि अब जॉन उसकी फैमिली का हिस्सा था। जॉन के खून से बने निशानों का पीछा करते करते जैसे ही वो भालू को देखता है तो वो सीधा उसकी तरफ अपनी गन पॉइंट कर लेता है, लेकिन तभी बर्फ के फिसलने से वो भी फिसल जाता है और गोली दूसरी तरफ जाती है। पर अब इससे भालू ने भी उसे नोटिस कर लिया था, तो अब वो भालू उस पर अटैक करने आगे बढ़ता है, लेकिन अभी भी Yuuji के पास एक चाकू था, जिसे वो अब बाहर निकाल लेता है, पर वो भालू उसके चाकू को दूर फेंक देता है। अब भालू को इतने नजदीक से देखकर Yuuji बहुत डर गया था। साथ ही उसके मन में ये बार बार आ रहा था कि उसे उस भालू को मार देना चाहिए था। अब उसे उसके पास्ट का एक भयानक सीन दिखाई देता है, साथ ही उसको एक लकड़ी भी मिल चुकी थी और इस बार वो समय बर्बाद ना करते हुए सीधा ही उस भालू के आंख पर हमला कर देता है। अब उसने अपनी गन भी उठा ली थी, पर तब भी वो देखता है कि वो भालू जॉन को उसके बच्चों के लिए लाया था। अब भालू के बच्चे जॉन को खाने लगते हैं, जिसे देखकर Yuuji खुद से ही पूछता है कि आखिर क्यों उसने तब गोली नहीं चलाई, पर अब कुछ नहीं हो सकता था, इसलिए Yuuji वापस घर आ जाता है। अब घर आने के बाद वो साको को पूरी बात बताता है और उसे अपनी गलती पर बहुत दुख हो रहा था, लेकिन फिर साको उसे समझाती है कि इसमें उसकी कोई भी गलती नहीं थी। तो अब उसकी बात सुनकर Yuuji बहुत तेज रोने लगता है। फिर जब वो जॉन की कॉलर को उसकी ग्रेव पर रख रहे थे, तभी उसी वक्त Yuuji डिसाइड कर लेता है कि बस अब वो और इस तरह कायर बनकर नहीं रहेगा जी। ये सब बात वो साको को भी बताता है, साथ ही वो उससे कहता है कि वो साको की ही तरह स्ट्रॉन्ग बनना चाहता है, जिससे कि हर वो व्यक्ति जिसे वो पसंद करता है उसे बचा सके। अब उसे बताती है कि अभी तक जो भी कुछ उसमें दिखाया था सब सिर्फ उसकी प्रोटेक्शन के लिए था, पर अब जब वो उसे सिखाएगी उसके लिए उसे ये बात समझनी होगी कि इस सब का इस्तेमाल वो ज़रूरत पड़ने पर ही करे, ना कि किसी से बदला लेने या फिर खुद को साबित करने के लिए। अब अपनी बात को एंड करते वक्त वो उससे ये भी कहती है कि तुम हमेशा ये ध्यान रखना कि अगर तुम्हें खुद से पहले दूसरों को बचाने का मौका मिले तो तुम बिना कुछ सोचे दूसरों को चुनना। अब सबके बाद एक दिन साको सो रही थी, तभी उसे एक फ़ोन आता है। अब साको सो रही थी, Yuuji कॉल पिक करता है। अब वो कॉल के मुताबिक किसानों को जिस काम के लिए बुलाया गया था वो उधर नहीं गई थी, तो अभी Yuuji साकू की जगह पर खुद ही वहां चला जाता है। साथ ही जब ये बात जेवी को पता चलती है कि साकू की जगह पर Yuuji है, तो अब इस बात पर जेबी और साको की थोड़ी बहस हो जाती है, पर लास्ट में Yuuji कहता है कि इसमें साको ने उसे फोर्स नहीं किया है, ये Yuuji की हिम्मत थी और उसे भी खुद के डिसीजन खुद लेने का पूरा हक है। अब ये सुनकर साको से पूछती है कि क्या उसे इस काम का लाइसेंस चाहिए, तो इस पर तुरंत ही हाँ कर देता है। इसके बाद उसे अमेरिका भेजा जाता है एक खास ट्रेनिंग एकेडमी के लिए। अब एकेडमी में वो एक लड़के से मिलता है जिसका नाम टोनी था। अब किस्मत से कुछ ही टाइम में वो एक दूसरे के बेस्ट फ्रेंड बन जाते हैं। अब इसके बाद वो वहाँ एक लड़की से भी मिलता है जिसका नाम मैग्नस था और वो उनकी ट्रेनिंग की इंचार्ज थी। वैसे तो वो बहुत ही स्ट्रिक्ट थी, पर जब उसे पता चलता है कि Yuuji साकू का स्टूडेंट है तो अभी उसी को उसकी तरफ से स्पेशल ट्रीटमेंट मिलता है। लेकिन अब ट्रेनिंग के दिन उसका एक भी निशाना टारगेट पर नहीं लगता। पर जब इस बारे में अपर लेवल के ऑफिसर से उसकी बात चल रही थी, इग्निस ये कहकर Yuuji को बचाती है कि Yuuji के पास एक खास तरह का टैलेंट है, तो अब उसे एक कॉम्बैट मिशन के लिए चुना जाता है जहां उसके साथ ट्रेनी मिली और रॉबर्ट तीनों थे। अब चलते हुए ट्रेनी को एक बड़ी सी बर्ड दिखती है जो कि उनके खाने के लिए अच्छी थी, तो Yuuji को उसे मारना था। अब वैसे तो Yuuji आराम से उसे मार देता है और फिर उसे उल्टी आना स्टार्ट हो जाती है। साथ ही उसे ऐसा लगता था कि अब वो ऐसे ही किसी को मार सकता है, पर वो बिल्कुल गलत था। तो अब एक रात को जब वो सभी रेस्ट कर रहे थे, तभी Yuuji को पता लगता है कि एनिमीज उनके तरफ ही बढ़ रहे हैं। तो अब वो सब छुपकर अटैक करने का ट्राई करते हैं। अब एनिमीज के सामने आने पर अब उसे उन पर गोली चलानी थी। तो अभी Yuuji आंखें बंद करके ये रियलाइज करता है कि इसमें वो कोई भी बेवकूफ़ी नहीं कर सकता है, क्योंकि उसके सभी साथी उस पर ही निर्भर है। तो अब वो ये सोचता है कि सामने वाले इंसान नहीं, बहुत ही बुरे लोग हैं। तो अब वो आंखें खोलता है और एक के बाद एक सभी एनिमीज को मारते जाता है, क्योंकि वो नहीं चाहता था कि अब कोई भी और उसे छोड़कर जाए। तो अब वो उसी रात डिसाइड कर लेता है कि जो कोई भी उससे उसकी किसी भी प्रिय चीज़ को लेने की कोशिश करेगा वो उसका दुश्मन होगा। अब ये मिशन करीब दो महीने चला। अब इसके बाद जब वो वापस आते हैं तो वो देखते हैं कि साको उसका स्वागत करने के लिए खड़ी है। अब ये पहली बार था जब उसे खुद के ज़िंदा होने की खुशी हो रही है, पर अब वो कंफ्यूज था कि अब वो अपनी लाइफ के साथ आगे क्या करे। लेकिन फिर वो उससे कहता है कि वो अपनी पूरी लाइफ अब उसके लिए जिएगा। जब वो वापस जापान आता है तो उसे पता चलता है कि साको अभी अपनी आखिरी सांसें ले रही है। अब जेबी Yuuji को साको की बीमारी के बारे में बताती है, जिसे जानकर Yuuji इस साको के पास जाता है और देखता है कि वो बेड पर पड़ी हुई है। अब Yuuji उसका हाथ पकड़कर पूछता है कि क्या तुम मरने वाली हो? तो अब साको देखती है कि Yuuji के आंखों में आंसू थे। इसके बाद Yuuji वहीं रोने लगता है। तो अब साको उससे कहती है कि लड़के इतनी आसानी से नहीं रोया करते। Yuuji उसकी तरफ देखता है और कहता है कि उसी की वजह से आज ये Yuuji को उसकी लाइफ का सही पर्पस मिला है। पर अब वो भी ये बात समझ चुका था कि वो फिर से अपने किसी खास को खोने वाला है और इसमें वो इस बार भी कुछ नहीं कर पाएगा। तो अब वो साको से पूछता है कि उसके जाने के बाद वो आखिर करेगा क्या। और फिर जब जेबी से उसे पता चला है कि साको के पास अब और टाइम नहीं है और शायद वो इस रात भी सर्वाइव नहीं कर पाएगी, तो ये जानकर साको के पास बैठने का फैसला करता है। साथ ही वो उससे भी स्टोर्स के बारे में बात कर रहा था। साको हल्का सा हंसते हुए कहती है कि वो अब बहुत थक चुकी है, इसलिए अब वो रेस्ट करना चाहते हैं। तो अब वो एक दूसरे को गुड नाइट बोलते हैं और इसके बाद साको कभी अपनी आंखें नहीं खुलती। वैसे ये स्टोरी और ये एक्सप्लेनेशन आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएगा, और अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल भी मत भूलना।